पाकिस्तान को चिताया और कहा अतंगवाद के खास्मे के लिए आप जड़ों में जानी की ज़रत है जब तक कुछ देश आतंगवाद को प्राक्सी वार के रूप में इस्तेमाल करना नहीं छोड़ देते और उनकी फंडिंग बंद नहीं करते तब तक आतंगवाद के खिलाव जंग जारी रहेगी यह लड़ाई अभी खत्म होने वाली नहीं है और हमें इसी के साथ जीना है उन्होंने कहा कि हमें इसके खास्मे के लिए इसकी जड़ों तक पहुचना होगा हमें भी अमेरिका जैसे रास्ता अपनाना होगा आतंगवाद के खिलाव वैश्विक जंग की जरत है ताकि पूरी दुन्या में इसे अलग-खलग किया दा फके यह चईया जब में जड़न आतंग पूरी ब मात घास्ता बहुचना होगाद के लिएज्वाद हो जड़त्स में इसके खास्ता आति इसके बान तो बहुचना होगा लिए अचान । state that we wish to arrive at. We have to bring an end to terrorism and that can only happen. The way the Americans started after 9-11, they said let's go on a spree on global war on terror and let the nations join together and fight terrorism together. पूर्व सेनाध ध्धक्ष और वर्थमान सीडियस रावत ने कहा कि अगर हम आतंकवाद को खत्म करना चाहता हैं, तो हमें भी अमेरिका जैसा रास्ता अपनाना होगा, जैसे उन्होंने 9-11 के बाद शुरू किया था, आतंकवाद के मददगार और इसके प्रायोजग देशों के साथ भी ऐसा ही रवया अपनाए जाने की जुरत है, उन्होंने पाकिस्तान पर निशाना साथते हुए कहा कि FATF और जैसे देशों को ब्लैक लिस्ट किया जाना चाहिए, साथ ही कूटने तेक तौर पर भी ऐसे मुलकों को कहीं भी जगहां नहीं मिलनी चाहिए शिफ सेना के बड़ बोले रेता, संजी राउत ने कहा था कि इंद्रा गांधी अंडर वर्ड के करीम लाला से मिलने आती थी संजी राउत के इस बयान के बाद कॉंग्रेस आज बबूला हो गई, शिफ सेना प्रवक्ता संजी राउत के बयान पर देश में सियासी खमसान मज गया संजी राउत ने कहा था एक समय मुंबाई का अंडर वर्ड बैंक कॉक से भी ज्यादा ताकतवर था यहां तक की ततकालीन प्रधान मंतरी इंद्रा गांधी भी तपके अंडर वर्ड जॉन करीम लाला से मिलने मुंबाई आती थी करीम लाला के कहने पर मंतराले तैह होते थे इस पर प्रतिक्रिया व्याक्ति करते हुए कॉंग्रेस नेता संजे निरुपम ने कहा बेहतर होगा कि शिव सेना के मिस्टर शायर दूसरों की हलकी फुलकी शायरी सुना कर महराश्ट्र का मरुरंजट करते रहे पर्व प्रधान मंतरी इंद्रा गांधी जी के खिलाब दुश प्रचार करना तो उन्हें पश्टाना पड़ेगा उन्होंने जो बयान दिया है वो वापस ले संजे निरुपम ने अपने एक अन्य ट्विट में लिखा यह विडंबना है कि छतरपती शिवाजी महराज के नाम पर राजनेतिक दुकान चराने वाले शिफ सेना उनके वन्शजों से वन्शज होने का सबूत मांग रहे हैं यह इतियास की सबसे बड़ी राजनेतिक उडंद्रता है वही मुंबई कॉंग्रेस के अध्यक्ष मिलंद देवडे ने भी शिफ सेना के बयान के अलोचना और ट्विट किया कि इंद्रा गांधी सच्ची देश भक्त थी बयान पर बवाल मचने के बाद इस मामले से डरे हुए संजर राउत ने सफाई दी और गुरुवार सुभा अपने बयान से यूटन ले लिया राउत ने कहा कि उनके बयान को गलत तरीके से लिया गया है करीम लाला पठान सबुदाय के बड़े नेता भी थे पठानों की भलाई के लिया इंद्रा गांधी समेत तमाम नेता आपस में मिलते रहते थे अब करीम लाला होता तला भेटाला इंद्रा गांधी दाईचा पाई दूनिला यह अंडर्वल आमी पाई ले आता काई नहीं बुंदेल खंड बैडिकल कॉलेज की समाने परिशत की बैठक में शामन होने के बाद चिकित सशी शामन मंत्री डॉक्टर विजलक्ष्मी साधो ने बीएंसी परिसर का निरिक्षण किया लेकिन निरिक्षण के दौरान ट्वालेट से आ रही तेज बद्वु की वज़े से मंत्री साधो को अपनी नास पर हात रखना पड़ा जिसके बाद उन्होंने बीएंसी प्रवंधन को जम कर फटकार लगाई की सुस्त पड़ा रहता है जब कोई आला अधिकारी या मंत्री यहां दौरा करने आए तो व्यवस्था कुछ ठीक की जाती है और अन्य व्यवस्थाओं को आनंफानन में दुरुस्त किया जाता है मैंने पास मेडिकल एज़िशन है और डॉक्टर को यहां पर बनते हैं चिकित सब्सक्राइब रहता है कोशिस प्रयास करने हैं सुदावस्थाओं का डॉक्टर अवलेबल में लेकिन काफी जगा सुदार आ रहा है उसको देखते हुए मेरे विवाग के परोगस है हम लोग यह नीती बढाने जाने हैं बुंदेलखन मेडिकल कॉलिज की जाई सालवाज चिकित साशिक्षा मंत्री डॉक्टर वीजय लक्ष्मी साधो की अध्यक्षिता में सामान ने परिशत की बैठक हुई इसमें मंत्री ने कॉलेज के आउडिटोरियम हफसली के इंसिनेटर प्लांट एप्रोच रोड और अन्य मुद्धो खुली कर हाउसिंग बोड के अधिकारियों से सवाल जवाब किये इस दौरान संतोज जनक उतरना मिलने पर वे नराज हो गई और हाउसिंग बोड के इवाइंजीनियर को जीसी की बैठक से बाहर कर दिया मुख्यमंत्री कमलनाज जी आप भले ही अवैद रेत उत्खनन ना होने के दावे करते रहे हों लेकिन आप ही के मंत्री और विधायक सारा सच बया कर आपके सिस्टम को कडगरे में खड़ा कर देते हैं अब गाडरवारा की विधायक सुनीता पटेल को ही देख लें वर्मान मेले के उद्खाटन मौके पर विधायक सुनीता पटेल रेत के अवैद उत्खनन पर व्यथित नजर आई और उन्होंने यह भी बोल दिया कि मा नर्मदा की गोज में बैट कर रोने का मन कर रहा है कि वे रेत का अवैद उत्खनन नहीं रोक पाई उनका कहना है प्रशाशन के अधिकारी थेले में रुपे तो ढून लेते हैं लेकिन ठाने के सामने से निकल रहे रेत के अवैद ट्रक नहीं रोक पाते अगर मुझे सीफा भी देना पड़े तो मैं सीफा दूंगी मैं रेत के अवैद खनन रोकने का वचन पूरा नहीं कर पा रही हूँ कमल नाज जी आपके एक साल के राज में विधायकों का ये हाल है कमल नाज जी रेत की खेती से आपके राज में भी आपके अधिकारी जम कर माल कूट रहे हैं और रेत का काला कारोबार जारी है आपकी विधायक सुनीता पटेल की माने तो उन्हें रेत के काले कारोबार को लेकर कॉंग्रेस और प्रशाशन से धोका ही मिला है आप ही के लोगों का कहना है जब मंतरी अधिकारियों से कहें तो कारवाई कर दी जाती है बाकी रेत का वैद दंदा अधिकारियों की नगर में तो आता ही नहीं कमलनाच जी आपके लोगों की पीड़ा इसलिए भी बहुत वाजिव है कि चुनाव से पहले घोशना पत्र में मतदाताओं से भी रेत अवैद उत्खनन को रोकने का वादा आपकी पाथी ने किया था कमलनाच जी कभी मैदान में जाकर भी हाल देख लिया करें कि आपके राज में आपके लोगों की ही क्या गत हो रही है विधायक सुनीता पतेल ने तो यह भी कह दिया कि मुझे किसी की डम पर टिकेट नहीं मिला मुझे तो नर्मदा जी की क्रपा से टिकेट मिली है मैं सीफा दूँगी तो सबसे पहले नर्मदा जी को दूँगी इसके बाद जरूरत पड़ी तो विधान सभा के सवाक्ष धरने पर बैठ जाओंगी गुना सांसर के पी यादव ने सीए के समर्थन में मुझावली पहुचकर दुकानों पर जाकर वाफुदपात पर लोगों को सीए के समर्थन में पचेबातेवाल लोगों को बताया कि किसी भी व्यक्ति की इससे नागरिकता नहीं छिन रही बलकि उन लोगों को नागरिक्ता मिलेगी जिनको पड़ोसी देशों में प्रताड़ी किया गया और वे मजबूरी से बहां से भाग कर अपने देश आए और अप्रजीवन यापन कर रहे हैं लेकिन उनको शाषके योजनाओ का लाब नहीं मिल पा रहा है और इस कानून के बाद इन पीडित लोगों को न्याय मिलेगा और शाषके योजनाओ का लाब भी मिलेगा कर वह थम हो गई है अभी कई तरह के उनके ऊपर अत्याचार हुए तो भाग कर वहां सरकार हमारे देश में शरण है और वह शड़नाथी की तरह से हमारे देश में रह रहे हैं लेकिन जब तक उन्हें नागरिक्ता नहीं मिलेगी तब तक उन्हें यहां की जितनी भी जन इतकारी जन कल्यान कारी जो सरकार की योजनाओं का उन भाई भेनों को कोई भी लाब नहीं मिल पा रहा है तो जैसे ही इस कानून के दौरान उनको नागरिक्ता मिलेगी तो उन् इसकारियों की लापरवाही और मनमानी के करण मध्यवदेश सरकार की योजनाओं का लाव आमजन को नहीं मिल पा रहा है। दरसल निवाडी जिले की ओर्चा तहसील अंतरगत पश्चमी मरोड गाउं में राजनीती के चलते विकास कारे ठप पड़ा हुआ है। गाउं को मूल भू सुविधाएं भी नहीं मिल पा रही है। गाउं में नाली ना होने के करण सड़कों पर बहता पानी इस्थानिय लोगों की मुसीवत का सबब बन गया है। इतना ही नहीं गाव में आने जाने के लिए सड़क ना होने के कारण ग्रामीनों को लगभग 12 किलोमीटर का चक्कर लगाना पड़ता है ग्रामीनों का कहना है कि पिछले एक वर्ष से लगातार जिला मुख्याले में बैठे आला अधिकारियों से शिकायते की जा रही है लेकिन इसके बाद भी अधिकारियों के सिर्फ जू तक नहीं रही ग्रामीनों को सिवाय आशवाशन के कुछ नहीं हासिल नहीं हुआ है और नहीं अब तत समस्याओं का निराकना किया गया है बुडेरा पंचायत का शिकायत का जो आपने अभी आपके माध्यम से ग्याद हुआ है ये जनसुनवाई में इन्होंने आवेदन दिया था साथ जन्वरी को और रास्ते पे कुछ आतिकरमान को लेके और दूसरी चीजों के कारण जो सड़क नीवन पारा उसकी संबन में आवेदन है इसके बारे में जनसुनवाई साखां से पता किया गया है ये तैसिल्दार को और सीओ को निर्देशित किया गया है अभी इसको एक वीक ही हुआ है सिग्री इस पर कारवई की जाएगी सिधी का जिला अस्पताल जॉक्टर और नर्सों के बरताव को लेकर ज्यादा चर्चित है अस्पताल प्रवंदन से परिशान होकर एक सिर्फिर युवक ने सिविल सर्जन पर लोटे से जान लेवा हमला कर दिया युवक ने जिला चिकित साले परिशार में करीवे एक घंटे तक जम कर हंगामा किया और तोड़ फोड़ की बताया जा रहा है कि युवक ने भाई को मुखागनी दी और फिर घर से लोटा लेकर अस्पताल आया जहां उसने सिविल सर्जन पर हमला कर दिया जिसके बाद वहां मौझूद गाड़ों ने सिविल सर्जन को बचाया लेकिन बीच बचाव करने आए तीन व्यस्पी उस लोटे से जखमी हो गए युवक ने चिकित साले के सिविल सर्जन एवं पुलिस को जम कर कोशा युवक ने बताया कि उसके भाई की एक्सिडेंट में मौत हो गई थी उसके भाई की पीम रिपोर्ट ना तो सिटी को तवाली से दी जा रही है और ना ही अस्पताल प्रवंदन उसे पीम रिपोर्ट दे रहा था पीम रिपोर्ट मांगने पर अस्पताल में उसके साथ गाली गलोच की गई और उसके साथ मार पीट की गई हंगामा करने की सूचना मिलते ही सिथी कोतवाली पुलिस मौके पर पहुची जहां पुलिस ने तीन व्यक्तियों को गरफ्तार किया और मामला दर्ज कर उन्हें जेल भेशिया इस पूरे मामले पर सिविल सर्जन का कहना है कि वक्के द्वारा उन पर जान लेवा हमला किया गय जिसकी शिकायत उन्होंने सिथी कोतवाली में की थाना प्रभारी ने बताया कि हंगावा कर रहे तीन व्यक्तियों को गरफ्तार कर जेल भेश गया है होगे कैसे नहीं और पूरी-पूरी गालिया सुभी कर दिया दिया तो मैंने उसको समझाए कि तुम बैट जाओ मैं तुम्हारी लिए अगर जब लगा दो तो मैं तुमको उसकी फोटो का भी करा दिता हूं पर नहीं बोले नहीं आप हमको इसी वक्त रिपोर्ट की तदका लगी फिर गार्ड को मारा तब तक हमने पुलिस को इंफर्म किया पुलिस को इसके लिए अगर प्रियास किया अगर हमारा गार्ड नहीं पकड़ता तो हो सकता है मुझे भी चोटा थी अस्पताल से एक तहरीर आई थी वहां के मतलब यह जितन सोनी राजन सोनी और यह भाईयों सोनी इन्हों ने अस्पताल में सीमों आफिस में बूट करके वहां पर तोड़ फोड मार्ट पीड किये हैं जो सास की दस्ता बेज हमें फोड फार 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 ली है जिस पर से आव सीधी जिलाची के साले आयत दिन सुर्खियों में बना रहता है पीडित युवक द्वारा लगाए गया आरो काफी गंभीर है और उसके आरोपो दरकिनात नहीं किया जा सकता जिन परिस्षितियों में युवक ने हंगामा किया वे पुलिस एवं जिलाची के साले का जवान है यह घटना बीजापुर के चिकना कोड़े पाल गाउं के पास हुई घायल जवान का इलाज जिलास पताल में चल रहा है एस पी ने बताया कि सी आर्पियर जवान रूटीन चेकिंग के लिए जंगल में निकले हुए थे तभी उनका पैर नक्स्तियों द्वारा लगाए गए आईडी बंपर पड़ गया आईडी बंप की चपेट में आने से जवान के दोनों पैरों में गंभीर चोटे आई हैं घायल जवान को आगे के इलाज के लिए राइपुर रेफर कर दिया गया है आज CRPF 85 Battalion मादेव गाठी की कंपनी रोल ओपनिंग दूपी में निकले हुए थी इस दोरान केम से गरीब दो किलोबिटर दूर जंगल एरिया में एक जवान रावानूच का पाउं प्रिसर आईडी पे आया जिसके चलते आईडी बलास्ट हुआ है उसके राइट लेग म में काफी जयता चोट आई है अभी बिजापूर लिस्टिक होस्पिटल इसका इलाज चल रहा है अभी उसकी कंडिसन स्टेबल है अगरिम इलाज के लिए उसको रैपूर पेजा जा रहा है हत्यारों से लेज बदमाशों ने सरपंच के साथ सिल्मिस चाल में लूट की घटना को इंजाम दिया रिवा के अत्रेला ठाने में बदमाशों ने सरपंच को डीजल बेचने के बहाने बुलाया और कट्टारा कर उनसे अंगूठी वार रुपे छिन कर फरार हो गया बदमाशों को पकड़ने के लिए पुलिस ने नाकबंदी की और दो आरोपियों को गिरफतार कर लिया बताया जा रहा है कि सरपंच प्रभाद कुमार दिवेदी के मोबाईल पर किसी ने फोन किया और खुद की जेसी भी मशीन चलाने की जानकारी दी पैसों की आवशक्ता बताकर सरपंच को डीजल बेचने का प्रलो भन दिया सरपंच के बदमाशों के बताया डे पर पहुचने पर बदमाशों ने कट्टा लगा कर उनकी अंगूठी और पैसे छीन लिये और धमकाते हुए वहाँ से फरार हो गए सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुची मोबाइल के चावर लोकेशन के आधार पर सत्ना में दो बदमाशों को पकड़ लिया गया इनके द्वारा ठाने पर सूचना दिकी ली कि मैं चार बज़े के आसपास अपने घर पर था और मुझे फॉन आया किसी रक्ती का और उसने बताया कि मेरे पास JCV है और मेरे पास diesel बैचना चाहता हूँ आप आके लिए लो तो अग्याद नंबर था इनको जानकर इक ची में ये देखने की हिसाब से चले गए वहाँ कि कौन में एक टेज़ बैंच रहा हो मुझे फॉन कर रहा हूँ क्राम ग्रांज के चिंग साइवर की की के तुवारा स्ज़पी गवरा के साथ एक टीम मनाए गयों लगातार इस पीश की पतासाजी की दूरान दूसरे दिन तेरा तारीक और साम को बसर स्ट्रेंड के पास्पेर से उनकों है ये दो लोग संदीर दिक हाला ती मेरे दिसक मे एक का नाम का अविशेक पांडे अविशेक गौतम और दूसरे का नाम अजय पांडे ये दौरों लोगों से पूस्ताज की गई तो लट्डा की बारे मेना है सुईकार किया इनसे जो लूटे का पैसे बहुत बरामाल हुए साथ में जो जटना प्रक्रमाटर साइग भी बह बदमाशों के पहचान अंकुर गौतम और अजय पांडे के रूप में हुई पुलिस को इनके पास से बारदात में प्रयोकत 315 बोर का कट्टा बाइक वा लूटे गए रुपे बरामद हुए हैं बताय जा रहा है कि बदमाश आदतन अपराधी है और उनके खिलाफ पहले स से ही सतना जिले के बिविनित थानों में मामला दर्ज है मुख्यमंतरी कवलनाथ के भू माफियाओं के खिलाफ एक्शन के बाद च्छतरपूर प्रशाशन भी अब इन माफियाओं के खिलाफ कारवाई कर रहा है सिविल नाहीं छेतर के दुरगा कॉलोनी में भू माफिया ह पर आरोप है कि उसने गरीबों को सरकारी जमीन पर कॉलोनी बना कर बेच दी पुलिस ने इस भू माफिया को गर अफ्तार कर जेल भेच दिया है प्रशाशन का कहना है यह कारवाई आगे भी जारी रहेगी मानने मुख्यमाजी माफिया के उकुछ सत्त निज़्देश है कि जो भी किसी पुतार का माफिया हो उसके विरूदि शक्त कारवाई करके कारवाई की जाए इसी दोर में आज एक भू माफिया यहां पे दुरगा कालोनी में हालके यारू नाम का है उसके दोरा उसके दोरा भी काफी बड़े एरिया में मकान बना गया और साथ में कालोनी वासी जो लोग है उनको जो अने पूरे गाम में जमीन बेच करते कालोनी आज तरीके से मकान बनवाई गया है पुरानी परिवार पेंशन लागू करने के लिए अधिकार यात्तरा के तहत विश्राम ग्रह के हार सेकेंडरी स्कूल तक रेली निकाली और बी-ई-ओ को मुख्यमंत्री के नाम पत्र दिया जिलाध्यक्ष चंद्रोदय मिश्रा और तिरते वर्ग करमचारी संग अध्यक्ष शाम बिहारी तिवारी ने सरकार के बचन पत्र के अनुसार पुरानी परिवार पेंशन लागू करने की मांगी जो हमारे अध्यापक संबर के अन्य विवाग के 56 विवागों करमचारी रिटायर हो रहे हैं उन में जो NPS कटता है उसमें NPS की 60% रास तो उनको एक मुष्ट दे दी जाती है और 40% रास में आज इवन पेंशन बनाई जाती है और उस आज इवन पेंशन में उनकी जो पेंशन की रासी होती है वाट सो, एक हजार, बारा सो होती है इससे उनका 62 वर्स की आयू के बाद बुजारा हो पाना बड़ा मुस्किल होता है इसलिए हम चाहते हैं आज परिवार पेंशन बहाली आत्रा निकाल कर मानी मुखमंतरी जी से बिनमर निवेदन करते हैं कि वो हर हाल में सभी संभर के करमचारियों के पुरानी पेंशन बहाल नेताओं की पेंसल बरसे नहीं पाते ने इनके पास जमीन है नजाजाद होती कि वह एक नौकरी होती है यह जिस नौकरी में रिटायरमेंट हो जाते हैं पेंसल नहीं पाते और उनका परिवार कैसे चले इस मुद्दे को लेकर के हम यहां पर कमिचारी संग्ठन में ये बात चंदोदय जी शुरू की है हमारे और उनके ओंप्रकास मिश्रा अनि सभी नेताओं के नेतित में मैं यह अंदोलन करूंगा अभी तो मात एक रैली निकाल कि सरकाओं के शिताव में दी जा रही है केंद गवर्मेंट और 35 सरकार को चैन की नीज सोने नहीं दूंगा जब त चैन की उफ्तियों ने मंगल गीत गाकर अपनी पंजाबी विरासत को एक बार फिर जीवित कर दिया लोड़ी पर्व के अफसर पर लोगों ने लकडी की लोड़ी बना कर अगनी प्रचलित की और उसमें तिल गुर्मों फलीवा अन्य सामगरी समर्पित कर खुशिया मनाई पर्विक में पंजाबी समाज के साथ सा सिंधी समाज के लोग भी बड़ी संख्या में शामिल हुए और एक दूसरे को बढ़ाई दी आप गुर्जी की पते लोड़ी दी आप वूरे देशान लख लख बधाईयां आने वाले साल्दिया में ज़ले वह वाय अको ऑर रिक शांती रवे वादे शर्भ और वायगुऱ्ऄ्टी का खाल्सा रिक बोले इशो नहा रसरी आता आप proteg हैपी लोरीव सांस्कृत एक ताने बाने तक चंबल के पिलों से नकसलवादियों के गार सल्ट जोपड़ी से मेलों तक ठेलों से मेलों तक पखडंड़ LISA सर्कों तक गाउ से शेहर तक व्यापार से उद्द्यों तक राजदीती से उट्मीती तक लकाल्णनीउज आप क्या हम पर आप देख रहे हैं दखल न्यूज